करते हुए कहा कि मिशन चंद्रियान 3 नए भारत के स्पिरिट का प्रतीक बन गया है जो हर हाल में जीतना चाहता है और हर हाल में जीतना जानता भी है चंद्रियान को चंद्रमा पर पहुँचे तीन दिन से ज्यादा का समय हो रहा है इस सफलता इतनी बड़ी है कि इसकी जितनी चर्चा की जाएं वो कम है जब आज आपसे बात कर रहा हूँ देख पुरानी मेरी कविता की कुछ पंक्तियों याद आ रही है आसमान में सिर उठा कर घने बादलों को चीज कर रोशनी का संकल पले अभी तो सुरजूगा है द्रड निश्चे के साथ चल कर हर मुश्किल को पार कर गोर अंधेरे को मिटाने अभी तो सुरजूगा है आसमान में सर उठा कर घने बादलों को चीज कर अभी तो सुरजूगा है मेरे परिवारजन 23 अगस्त को भारत ने और भारत के चंद्रियान ने ये साबित कर दिया है कि संकल्प के कुछ सुरज चांद पर भी उगते हैं मीशन चंद्रियान नए भारत के उस स्पिरित का प्रतिक बन गया है जो हर हाल में जीतना चाहता है और हर हाल में जीतना जानता भी है भारत का मीशन चंद्रियान नारी शक्ति का भी जीवंत उदाहरन है इस पूरे मीशन में अनेको विमेन साइंटिस्ट और इंजीनियर्स सीधे तोर पर जुड़ी रही है इन्होंने अलग-अलग सिस्टिम्स के प्रोजेक्ट डारेक्टर, प्रोजेक्ट मैनेजर ऐसे कई एहम जिम्मेदारिया सबाली है भारत की बेटियां अब अनन्त समझे जाने वाले अंतरिक्ष को भी चुनावती दे रही है किसी देश की बेटियां जब इतनी आकांशी हो जाए तो उसे उस देश को दिक्सित बनने से भला कौन रोग सकता है मैं कामना करता हूं कि आगे भी हमारा स्पेस सेक्टर सबका प्रयास से ऐसी ही अंगिनत सफरताएं हासिल करेगा प्रधार मती देश को भी है